नमस्कार, आप सभी का स्वागत है study with JR YouTube channel में। आज के इस वीडियो में हम class 6 की जो sst की बुक है RBSE की, इसका अध्याय दो पढ़ेंगे जिसका नाम है सौर परिवार। और इस अध्याय को हम आधा पढ़ चुके हैं, पार्ट वन में हमने पढ़ लिया था, ये वाला पार्ट भी हमने पढ़ लिया था और ये भी हमने पढ़ लिया था और ये वाला जो पेज है ये भी हमने पढ़ लिया था। अब यदि आपने नहीं पढ़ा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप इसकी वीडियो देख लेना, पार्ट वन के नाम से आपको मिल जाएगा, तो वहाँ से आप इसको पढ़ लीजिएगा। आज हम पार्ट टू पढ़ेंगे और यहाँ तक हम पढ़ चुके हैं, महासागरों का जल खारा होता है। आज हम पढ़ेंगे page number twelve, page number बारह पर है चैप्टर टू आपका सौर परिवार। यहाँ से आज हम स्टार्ट करेंगे पढ़ना। पृथ्वी की सतह के अधिकांश भागों पर किसी न किसी प्रकार का जीवन पाया जाता है। जो पृथ्वी की सतह है ना, इसके अधिकांश भागों पर किसी न किसी प्रकार का जीवन पाया जाता है। वायुमंडल, जलमंडल, स्थलमंडल तीनों सौर परिवार केवल पृथ्वी पर ही पाए जाते हैं। कौन-कौन से? वायुमंडल, जलमंडल और स्थलमंडल। ये जो तीनों सौर परिवार हैं ये कहाँ पाए जाते हैं? केवल पृथ्वी पर ही पाए जाते हैं। इन तीनों मंडलों के मिलने के कारण पृथ्वी के चौथे परिमंडल के रूप में जैव मंडल की उत्पत्ति हुई है। इसे हम एक डायग्राम से समझेंगे। आप मानिए कि ये जो मैंने सर्कल बनाया है, गोला बनाया है, ये है वायुमंडल, और ये जो दूसरा मंडल, ये जो बनाया है दूसरा सर्कल, ये है जलमंडल। ये आप मान के चलिए वायुमंडल, और ये हो गया जलमंडल, और ये जो तीसरा सर्कल बनाया है ये हो गया स्थलमंडल। तो ये जो तीनों हैं, इन तीनों के मिलने के कारण जो पृथ्वी का चौथा परिमंडल है ना, वो है जैवमंडल, जैवमंडल की उत्पत्ति। और ये तीनों कहाँ मिल रहे हैं? देखिए जो वायुमंडल है इसका सर्कल आ रहा है, और जलमंडल का और स्थलमंडल का, तो ये तीनों जो हैं इस जगह पर मिल रहे हैं, जिसे मैंने डार्क नीला किया है, ये कलर किया है, ये यहाँ पर मिल रहे हैं। तो ये जगह क्या कहलाएगी? ये कहलाएगा जैवमंडल। ठीक है, फिर क्या कहा गया है? जहाँ जीव जंतुओं का अस्तित्व पाया जाता है, और ये जो जैवमंडल है ना, इसी में जीव जंतुओं का अस्तित्व पाया जाता है। जैवमंडल में ही जीव जंतु, पेड़ पौधे और मनुष्य रहते हैं। हम सब भी किस में रहते हैं? जैवमंडल में ही रहते हैं। और ये जो पेड़ पौधे हैं, जीव जंतु हैं, ये भी कहाँ रहते हैं? जैवमंडल में रहते हैं। और जहाँ पर जैवमंडल कहाँ पर बताया कि जहाँ पर स्थल मंडल और जलमंडल और वायुमंडल ये तीनों मिलते हैं तो वहाँ पर क्या बनता है? जैवमंडल बनता है। अब देखिए नेक्स्ट क्या लिखा है, अब तक ब्रह्मांड की ज्ञात जानकारी के अनुसार केवल पृथ्वी पर ही जीवन संभव है। तो जो हमारी ये पृथ्वी है यहाँ पर जीवन संभव है, अब तक जो हमें जानकारी मिली है।
इसके अलावा उपग्रह, उपग्रह की बात करें तो जिस तरह ग्रह सूर्य की परिक्रमा करते हैं, ठीक वैसे ही ग्रहों की परिक्रमा करने वाले छोटे आकाशीय पिंडों को उपग्रह कहा जाता है। तो उपग्रह किसे कहा जाता है? जिस तरह से ग्रह जो है सूर्य की परिक्रमा करते हैं, ठीक वैसे ही ग्रहों की परिक्रमा करने वाले छोटे आकाशीय पिंडों को उपग्रह कहते हैं। पृथ्वी का केवल एक ही उपग्रह है चंद्रमा। कौन सा है? चंद्रमा। ये भी आपको याद रखना है, एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है कि पृथ्वी का उपग्रह कौन सा है, तो वो है चंद्रमा। और किंतु कुछ अन्य ग्रहों के एक से अधिक उपग्रह हैं। शनि और बृहस्पति के कई उपग्रह हैं। ये भी आपको याद रखना है कि जो शनि और बृहस्पति है इनके कई उपग्रह हैं और बुध और शुक्र के कोई उपग्रह नहीं हैं। और जो बुध है और शुक्र है इसके कोई उपग्रह नहीं है। ये भी एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है कि ऐसा कौन सा कौन सा ग्रह है जिसका कोई उपग्रह नहीं है, तो इसमें आप आंसर करेंगे बुध और शुक्र। फिर देखिए, ग्रहों की भांति उपग्रहों में भी ऊष्मा एवं प्रकाश नहीं होता है। जो ग्रह है ना उसकी तरह ही उपग्रह जो होते हैं इनमें भी ऊष्मा और प्रकाश नहीं होता है। इन्हें सूर्य से ही ताप एवं प्रकाश मिलता है। अनेक उपग्रह चंद्रमा से भी बड़े हैं, जैसे शनि का टाइटन, बृहस्पति का गैनीमेड, कैलिस्टो आदि। कई उपग्रह ऐसे हैं जो चंद्रमा से बड़े हैं और कौन से हैं वो? शनि का टाइटन है और बृहस्पति का एक उपग्रह है गैनीमेड और कैलिस्टो, ये बड़े हैं। इसके बाद देखिए, क्या आप जानते हैं शनि के उपग्रह टाइटन पर पृथ्वी की तरह सघन वायुमंडल है। कहाँ पर? जो शनि का उपग्रह है ना टाइटन, वहाँ पर पृथ्वी की तरह सघन वायुमंडल है। वहाँ भी नदियों और जलाशय है, धरा और धरातल पृथ्वी जैसा ही है। उसके वायुमंडल की प्रमुख गैस नाइट्रोजन है, लेकिन वहाँ क्या है कि जो प्रमुख गैस है वो नाइट्रोजन है। जहाँ जीवन की संभावना है या नहीं, इसका पता लगाने में वैज्ञानिक अभी प्रयासरत है और वहाँ पर जो वैज्ञानिक हैं वो पता लगा रहे हैं कि वहाँ जीवन संभव है या नहीं है। ये देखिए इस चित्र में यहाँ पर आपको ग्रह और उनके उपग्रह की तुलना बताई गई है आपस में। ये देखिए, ये बुध है, ये शुक्र है, ये पृथ्वी और ये पृथ्वी का उपग्रह चंद्रमा दिया गया है, ये मंगल, ये मंगल के नीचे देखिए फिर ये क्षुद्र ग्रह भी दिए गए हैं और फिर देखिए बृहस्पति और बृहस्पति के नीचे दिए गए हैं उपग्रह शनि, शनि के नीचे देखो अरुण, अरुण, अरुण के भी दिए गए हैं और ये वरुण। और यहाँ पर देखिए जो बुध और शुक्र हैं, बुध और शुक्र हैं, तो इन दोनों के कोई उपग्रह नहीं है, यहाँ पर कुछ भी नहीं दिया गया है, तो इनके कोई उपग्रह भी नहीं है। और एग्जाम में ये भी क्वेश्चन बन जाता है कि कौन सा ऐसा ग्रह है जिसके कोई उपग्रह ही नहीं है, तो ये आपको पता होना चाहिए कि बुध और शुक्र के कोई उपग्रह नहीं है।
अब देखिए नेक्स्ट जो पेज है इसमें आओ करके देखें। क्वेश्चन वन में देखिए, पिछले पृष्ठ पर दिए गए ग्रहों एवं उनके ग्रहों के तुलनात्मक चित्र की सहायता से पता लगाइए कि किन ग्रहों के उपग्रह नहीं हैं। आपको पता लगाना है कि किन ग्रहों के उपग्रह नहीं हैं। अभी हमने जानकारी ली इसकी, तो किसके नहीं है? बुध और शुक्र के नहीं है। फिर देखिए दूसरा, सौरमंडल के ग्रहों तथा उनके उपग्रहों की तालिका बनाइए। यह भी पता लगाइए कि किन ग्रहों के उपग्रह चंद्रमा से बड़े हैं। तो अभी तालिका हमने देख ही ली थी, तो इसमें जो किन ग्रहों के उपग्रह चंद्रमा से बड़े हैं, तो ये हैं बृहस्पति और शनि के। चलिए अब आगे देखते हैं हम चंद्रमा। पृथ्वी का सबसे नज़दीकी गोलाकार आकाशीय पिंड क्या है? चंद्रमा। आधुनिक खगोल शास्त्रियों के अनुसार वहाँ जल एवं वायु का अभाव है। कहाँ पर? चंद्रमा पर। किसका अभाव है? जल और वायु का अभाव है, इसीलिए वहाँ जीवन संभव नहीं है। हमारी पृथ्वी के धरातल एवं चंद्रमा के धरातल में कुछ समानताएं हैं। चंद्रमा का धरातल पृथ्वी के धरातल की तरह ही ऊबड़ खाबड़ है। कैसा है? ऊबड़ खाबड़ है। और चंद्रमा का धरातल जो है पृथ्वी के धरातल की तरह ही ऊबड़ खाबड़ है। चंद्रमा की तुलना में पृथ्वी लगभग इक्यासी गुना बड़ी है। अगर चंद्रमा से तुलना की जाए तो चंद्रमा की तुलना में पृथ्वी कितना, कितनी गुना बड़ी है? इक्यासी गुना बड़ी है। चंद्रमा की कलाएं, अब नेक्स्ट को टॉपिक है चंद्रमा की कलाएं। पृथ्वी और चंद्रमा दोनों की आकृति गोलाकार है। दोनों ही सूर्य से प्रकाश प्राप्त करते हैं। इस कारण दोनों के आधे भाग पर प्रकाश रहता है और आधे भाग पर अंधेरा। सूर्य से प्राप्त प्रकाश की किरणें चंद्रमा से परावर्तित होकर पृथ्वी पर आती है, उसे हम क्या कहते हैं? चांदनी कहते हैं। महीने में एक बार ही चंद्रमा का पूर्ण प्रकाशित भाग पृथ्वी के सामने आता है और इसे भारत में पूर्णिमा कहते हैं। क्या कहते हैं? पूर्णिमा। किस दिन? जिस दिन महीने में एक बार ही चंद्रमा का जो पूर्ण प्रकाशित भाग है वो जब पृथ्वी के सामने आता है तो उस दिन को हम क्या कहते हैं? पूर्णिमा कहते हैं। इसी तरह महीने में एक बार चंद्रमा का अप्रकाशित भाग पृथ्वी के सामने होता है, उसे अमावस्या कहते हैं। क्या कहते हैं उसे? अमावस्या। ये देखिए यहाँ पर ये चंद्रमा की कला का देखिए डायग्राम बनाया हुआ है। ये देखिए सूर्य की किरणें आ रही हैं। तो पूर्णिमा जो है ना, पूर्णिमा से अमावस्या तक चंद्रमा का यह प्रकाशित भाग जो है वो घटता जाता है और इसके बाद क्या होता है, अमावस्या से पूर्णिमा तक यह बढ़ता जाता है। और चंद्रमा की इन घटती बढ़ती आकृतियों को ही हम क्या कहते हैं, चंद्रकलाएं कहा जाता है।
अब देखिए, भारत में बढ़ते चांद के पखवाड़े को शुक्ल पक्ष और घटते चांद के पखवाड़े को कृष्ण पक्ष कहते हैं। क्या कहते हैं? जो बढ़ते चांद के पखवाड़े को, इसको तो कहते हैं शुक्ल पक्ष, और घटते चांद के पखवाड़े को कृष्ण पक्ष। चंद्रमा पर दिन में बहुत अधिक गर्मी और रात्रि में बहुत अधिक ठंड पड़ती है, इसीलिए वहाँ का वातावरण जीवन के अनुकूल नहीं है। चंद्रमा को अपने अक्ष पर घूमने में लगभग 29 दिन एवं पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाने में लगभग 27 दिन लगते हैं। अब है नेक्स्ट क्षुद्र ग्रह। मंगल और बृहस्पति ग्रहों के बीच एक पट्टी में स्थित परिक्रमा करने वाले असंख्य छोटे पिंडों को क्षुद्र ग्रह या अवान्तर ग्रह कहते हैं। किसे कहते हैं क्षुद्र ग्रह? मंगल और बृहस्पति ग्रहों के बीच एक पट्टी में स्थित परिक्रमा करने वाले असंख्य छोटे पिंडों को क्षुद्र ग्रह या अवान्तर ग्रह कहते हैं। देखिए, जैसा कि हमने ये पहले चित्र देखा था ग्रह और उनके उपग्रह के आपस में तुलना वाले, तो ये देखिए जो ये है ना, ये सारे क्या हैं? क्षुद्र ग्रह हैं। तो मंगल और बृहस्पति ग्रह है ना, इधर ये देखिए मंगल हो गया और इधर बृहस्पति, तो इन दोनों के बीच में एक पट्टी में स्थित है। देखिए बिल्कुल सिद्ध में एक पट्टी में स्थित है और परिक्रमा भी करते हैं। तो परि, एक पट्टी में स्थित परिक्रमा करने वाले और असंख्य, मतलब जिनकी कोई संख्या ही नहीं होती, बहुत सारे हैं छोटे छोटे पिंडों को क्षुद्र ग्रह, इनको क्या कहेंगे? क्षुद्र ग्रह या फिर क्या कहेंगे? अवान्तर ग्रह कहेंगे। और जो इनका निर्माण है वो ग्रहों के बाद बचे मलबे से होता है। और सेरेस इसका प्रमुख उदाहरण है। ये दिख रहा है आपको सेरेस इसमें, देखिए ये फर्स्ट नंबर पे है सेरेस, और पैलेस, जूनो, वेस्टा, ये सब क्या हैं? क्षुद्र ग्रह हैं। अब देखिए इस चित्र में पृथ्वी, चंद्रमा एवं सेरेस के आकार की तुलना। अब देखिए पृथ्वी का काफ़ी बड़ा है, बड़ा है पृथ्वी का आकार, और फिर देखिए चंद्रमा का से छोटा और सेरेस और छोटा है। अब नेक्स्ट देखते हैं उल्का पिंड। तो उल्काएं धूमकेतुओं या क्षुद्र ग्रहों से टूटे हुए टुकड़े हैं जो पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण से धरती की ओर खींचे चले आते हैं। उल्काएं क्या हैं? उल्कापिंड क्या हैं? धूमकेतुओं या क्षुद्र जो ग्रह होते हैं इनसे टूटे हुए टुकड़े हैं जो पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण से धरती की ओर खींचे चले जाते हैं। तो पृथ्वी का जो गुरुत्वाकर्षण बल है वो क्या करता है? अपनी ओर खींचता है। तो इस कारण से ये जो टूटे हुए हैं, ये ग्रह से टूटे हुए टुकड़े होते हैं, इसको पृथ्वी अपनी ओर खींचती है और ये नीचे आ जाते हैं। मार्ग में वायुमंडल से घर्षण के कारण वे जलने लगते हैं और नष्ट हो जाते हैं। और जब वो आते हैं ना रास्ते में, तो वायुमंडल से घर्षण होता है उसका, इस कारण से वे जलने लग जाते हैं और नष्ट हो जाते हैं। वायुमंडल में घर्षण के समय ये चमकीली रेखा के रूप में दिखाई देते हैं, जिन्हें हम टूटते तारे कहते हैं। आपने देखा होगा कई बार हम जब देखते हैं बोलते हैं अरे अरे तारा टूट रहा है, चमकीली सी हमें एक रेखा दिखती है और हम कहते हैं कि तारा टूट रहा है। एक्चुअल में वो होता क्या है कि जब ये आते हैं ना ऊपर से, जो क्षुद्र ग्रह से जो टुकड़े होते हैं छोटे छोटे, उनके टूटे हुए टुकड़े जब वो नीचे आते हैं तो वो वायुमंडल से घर्षण होता है उनका, इस कारण से वे जलने लग जाते हैं और घर्षण के समय क्या होता है कि उनकी चमकीली सी एक रेखा बन जाती है, इस कारण से वो हमें बिल्कुल ऐसे लगते हैं जैसे टूटते हुए तारे हैं और उन्हें हम बोलते भी ऐसे ही हैं, टूटते हुए तारे हैं। कुछ उल्काएँ बड़ी होने के कारण पूरी तरह नष्ट नहीं हो पाती हैं। कुछ जो उल्काएँ होती हैं तो कुछ तो छोटी होती हैं तो वो रास्ते में ही नष्ट हो जाती हैं और कुछ जो बड़ी होती हैं वो पूरी तरह से नष्ट नहीं हो पाती हैं तथा पिंडों के रूप में पृथ्वी से टकरा जाती है। इस स्थिति में इन्हें उल्का पिंड कहा जाता है। तो जो बड़ी होती हैं और नष्ट नहीं होती हैं पूरी तरह और वो पृथ्वी से जब टकरा जाती हैं तो इस स्थिति में हम उन्हें क्या कहते हैं, उल्का पिंड कहते हैं। इससे पृथ्वी पर गड्ढे बन जाते हैं। देखिए ये जो अमेरिका के एरिजोना प्रांत में उल्का पिंड गिरने से बना गड्ढा है ये देखिए। तो कई बार क्या होता है, ये बड़े भी होते हैं, वैसे तो छोटे ही होते हैं लेकिन कई बार ये बड़े भी आते हैं टुकड़े। तो इस वीडियो के साथ ही ये जो हमारा अध्याय दो है ये कंप्लीट हो गया है। अब शब्दावली देख लेते हैं। देखिए सौर मंडल जो है इसका क्या अर्थ होता है, सूर्य और पृथ्वी सहित सभी ग्रह, उपग्रह, अन्य लघुपिंड, ये क्या कहलाएंगे, सौर मंडल कहलाएंगे। पखवाड़ा महीने का आधा भाग क्या कहलाता है, पखवाड़ा कहलाता है। क्षुद्र या अवान्तर ग्रह किसे कहते हैं, मंगल और बृहस्पति के मध्य स्थित छोटे खगोलीय पिंड, ये क्या कहलाते हैं, क्षुद्र या अवान्तर ग्रह कहलाते हैं। और उपग्रह, उपग्रह क्या है, ग्रह के चक्कर लगाने वाले पिंड, ये क्या कहलाते हैं, उपग्रह कहलाते हैं। तो ये चैप्टर हमारा अध्याय दो कंप्लीट हो गया है। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और आपके लिए हेल्पफुल भी रही होगी। यदि वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने मित्रों के साथ भी शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि जो भी वीडियोज़ मैं बनाती हूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। धन्यवाद।